Hello friends, I am Neeru and most welcome to my channel Beauty And Hairstyles. Friends, आज मैं आपके लेके आई हूँ threading से रिलेटेड जो क्वेश्चन कि आपने कहा कि मैं threading प्रैक्टिस कर, अनफॉर्चुनेटली मुझसे threading की प्रैक्टिस होती ही नहीं है। मीन्स उसे कि मैं thread चलाती हूँ लेकिन मुझसे चलता नहीं है प्रॉपरली। और साथ ही साथ कि दूसरा एक और कमेंट था कि thread शिफ्ट हो जाता है जब thread करते हैं, जब threading की प्रैक्टिस करते हैं, thread की प्रैक्टिस करते हैं तो thread शिफ्ट हो जाता है। यही प्रॉब्लम आपके साथ भी आ रही होगी और इसी वजह से आपकी प्रैक्टिस नहीं हो पा रही होगी। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको आपको बताती हूँ कि क्या प्रॉब्लम आपको आ रही होगी और उसको कैसे सॉर्ट आउट करना है। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, ये है मेरे पास ऑर्गेनिका का thread, that is forty number thread. और इसको thread को जो इसका ओपन threading करने से पहले जब भी इसका ओपन एंड होता है, जब हम बिगनिंग में स्टार्टिंग में thread सीखते हैं तो thread सीखने के लिए हमें near about ten to fifteen days लग जाते हैं सिर्फ thread को चलाना सीखने में। सिर्फ thread को चलाना सीखना सफिशिएंट नहीं होता है, एक्चुअली उसकी प्रैक्टिस भी उतनी ही सफिशिएंट होनी चाहिए, उतना ही टाइम आपको उसको देना पड़ेगा। तो कैसे करना है, तो इसका जो ओपन एंड होता है ये वाला, इसको आपने माउथ में रखना होता है लाइक this. अब आपने अपने ये जो इसको हम स्पूल बोलते हैं, ठीक है ना, स्पूल में से thread लेना है। अब जब स्पूल होता है जो आपके लेफ्ट हैंड में होता है, इस हैंड में ये जो टू फिंगर्स हैं इसमें आपको एक बैंड लेना है। एक बैंड ले लीजिए, अगर ज़्यादा लंबा thread निकल जाए तो टू बैंड ले लीजिए, मर्जी है, ये बिल्कुल आपके ऊपर डिपेंड करता है कि अगर आपका ज़्यादा thread निकल गया है तो टू बैंड भी ले सकते हैं, अगर कम thread है तो वन बैंड ले लीजिए। डिपेंड करता है कि आपने thread लूप में से कितना निकाला है, स्पूल में से कितना निकाला है। ओके, तो आपने क्या करना है, जैसे मैंने एक बैंड ले लिया, ये जो बैंड है ये सपोर्ट करेगा हमारे thread को, यानी इतना ही thread रहेगा, सपोर्ट करेगा। इस एंड को आपने अपने तिथ में दबा लेना है। अब आपने ये तो फर्स्ट थ्री फिंगर्स हैं, फर्स्ट थ्री फिंगर्स अपने thread में लेनी है इस तरह से, इसमें one two three four, three to four bands देने हैं। कितने bands? Three to four bands. अब आपने अपने फर्स्ट फिंगर और थंब को, ये जो टू फिंगर्स हैं बीच में, ये देंगी आपके thread को सपोर्ट, जस्ट बीच में, इनका कोई काम नहीं है, सपोर्ट देने के लिए है। और ये जो आपकी फर्स्ट फिंगर और थंब है, ये दोनों ये लूप को क्या करेंगे, इस तरह से जैसे जैसे उप लूप चलाओगे ये धीरे धीरे एक दूसरे के पास आ जाएंगी। तो और वैसे जब आप लूप को ओपन करोगे तो ये दूर चली जाएंगी। अब देखिए इसमें क्या होता है, जब हम thread चलाते हैं तो आपको अपना जो प्रेशर है थंब से प्रेशर देना होता है, इस तरह से प्रेशर नहीं देना, नेक का प्रेशर नहीं देना है। आपको किसी को प्रेशर देना है थंब का। ये देखिए अब देखिए मैं यहाँ से थंब का प्रेशर देती हूँ, लेकिन मैं इनको बंद नहीं करती, इनको ओपन ही रखा हुआ है। मैं थंब का प्रेशर दिया, ये लूप फिर भी बंद हो रही है, मैंने इनको बंद नहीं किया है, ओपन ही है, फिर भी मेरी लूप उस साइड जा रही है, छोटी हो रही है, है ना। तो इस वजह से जब हम थंब का प्रेशर देते हैं तो हमारी लूप छोटी होती चली जाती है और हमारी जो ये दोनों फिंगर है, थंब और हमारी फर्स्ट फिंगर है, ये बंद होती चली जाती है इस तरह से। तो हमें लूप को फिर से ओपन करना होता है। फिर से ओपन करने के लिए इस तरह से। अब जब हमारी लूप यहाँ पे होती है, हमें अपनी फिंगर को फिर से ओपन करना होता है। ओपन करने के लिए हम इस तरह से ओपन करते हैं तो हमारी जो लूप है बड़ी हो जाती है और जो बीच में नोट है ये इस साइड यानी कि हमारी लेफ्ट साइड खिसक जाता है इस तरह से। ये प्रोसेस रहता है आपकी प्रैक्टिस करने का। लेकिन प्रैक्टिस करते हुए तो आपको प्रॉब्लम क्या आती है? प्रॉब्लम ये आती है कि आपका thread खिसक जाता है। कैसे? यानी कि जब आप प्रैक्टिस करते हो इस तरह से, यानी कि लूप माउथ के पास आ गई, माउथ के पास आ गई ना, पहले दूर थी। इससे क्या हुआ, क्यों हुआ है ये? इस वजह से हुआ है जब हमने थंब का प्रेशर लगाया तो thread लेफ्ट साइड खींचता है। ये देखिए थोड़ा थोड़ा सा फर्क पड़ता है धीरे धीरे, तो ये लेफ्ट साइड खिसकने लग जाता है, जिस वजह से हमारी लूप जो है वो राइट साइड शिफ्ट हो जाती है और माउथ के पास आ जाती है। जब आप इस तरह से किसी क्लाइंट की threading कर रेगुलरली करते रहोगे तो आपका माउथ क्लाइंट के threading के बहुत पास चला जाएगा। तो यही प्रॉब्लम आपको भी आती है कि मेरा तो लूप खिसक गया, लूप जो है माउथ के पास आ जाता है। तो इसके लिए भी आपको एक ट्रिक फॉलो करनी पड़ती है। वो क्या ट्रिक है? देखिए जब ये प्रॉब्लम आती है, जैसे कि आप ये कर रहे हो, ये माउथ के पास जा रहा है, तो आपको thread को हल्का सा लूज छोड़ के इसे शिफ्ट करना होता है, इसको शिफ्ट करना होता है। शिफ्ट क्यों करते हैं? शिफ्ट इसलिए करते हैं ताकि जो है आपका लूप मेंटेन रहे अपनी पोजीशन पे, क्योंकि जब आप प्रेशर दोगे तो ऑब्वियसली ये उस साइड खिसकेगा, thread जो है वो लेफ्ट साइड जाएगा और लूप जो है आपकी राइट साइड जाएगी, जिससे कि आपके माउथ के पास आ जाएगी। तो जैसे कि आप देखिए मैं ये कर रही हूँ, ये देखिए ये मेरे माउथ के पास आ गई ना। अब मुझे इसे वापस से उसकी पोजीशन में लेके जाना है। कैसे लेके जाऊंगी? मैं इसको लूज छोड़ूंगी और लूज छोड़ के इसे धीरे धीरे आगे की साइड लाऊंगी, आगे साइड लाऊंगी। देखिए अपनी पोजीशन पे आ गई। अब इसको फिर से लूज छोड़ के थोड़ी सी थोड़ी इसको लूज छोड़ दो। इसमें डिपेंड कर, ये जो दो फिंगर्स हैं ये डिपेंड करता है कि आपने टू ही रखनी है, वन रखनी है। वन फिंगर से भी आप काम कर सकते हो, टू फिंगर से भी काम कर सकते हो। ये बिल्कुल डिपेंड करता है आपके ऊपर, क्योंकि ये फिंगर सिर्फ सपोर्ट के लिए होती है thread को। वन फिंगर से भी आप काम कर रहे हो। देखिए अब इसको इस तरह से आपको इस तरह से अब जब इसको इस तरह करोगे, इसको लूज़ करके और अपनी पोजीशन पे वापस लेके आए, इसको लूज़ करके अपनी पोजीशन पे वापस लेके आए, इसको लूज़ करके अपनी पोजीशन पे वापस लेके आए, लूज़ करके वापस लाए। तो लूज़ है, जैसे कि बाई चांस आपकी यहाँ पे आ गई तो अब इसे लूज़ करके वापस से अपनी पोजीशन पर लेके जाएं। ऐसे अगर ये खिसकती खिसकती यहाँ तक आ गई तो इसे लूज़ करते हुए वापस अपनी पोजीशन पे लेकर जाएं। तो ये प्रॉब्लम आती है आपके साथ कि आपको इसको लूज़ करके अपनी पोजीशन वापस पे ले, तभी तो thread हमेशा खिसकता है। आप कितना भी टाइम लगा लो, यानी कि कितने भी पुराने हो जाओ, ये thread तो ऑब्वियसली जब प्रेशर दोगे वो अपनी साइड तो जाएगा, लेकिन इसको लूज़ करके आपको वापस लेना पड़ता है। लूज़ करके वापस लीजिए, लूज़ करके वापस लीजिए। लूज़ कैसे लेंगे? जैसे कि आप यहाँ पे आ गए, लूज़ करेंगे, इस पोजीशन पे आ जाएंगे। एक ये पोजीशन है, लूज़ करेंगे वापस आ जाएंगे, ये पोजीशन होती है। इस वजह से आपके आपकी threading जो है वो प्रॉपरली नहीं हो पा रही, इस वजह से आपकी प्रैक्टिस प्रॉपरली नहीं हो रहा है, हो पा रही। क्यों नहीं हो पा रही? क्योंकि जब आप threading की प्रैक्टिस करते होगे और वो thread खिसक जाता होगा, आप उसे लूज़ नहीं करते होगे, तो फिर आप कहते हो मेरा thread तो मेरे माउथ के पास आ गया, खिसक गया, या माउथ के पास ज़्यादा चला जाता है। तो यही रीज़न है, सबका जाता है, लेकिन हमें इसे वापस उसकी पोजीशन पे लाना पड़ता है, लूज़ करके वापस उसकी पोजीशन में लाना पड़ता है, ठीक है ना। तो इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखें। सो फ्रेंड्स एक बार और देख लीजिए, जैसे कि मैंने इसको thread को निकाल दिया है, जो ओपन एंड है इसका स्पूल से लिया, माउथ में लिया, अपने हैंड में सपोर्ट लिया, one two three four, four three या फोर टर्न लिए एंड then practice start. और देखिए अगर यहाँ पे है तो इसको लूज़ कीजिए, लूज़ कीजिए इसे, जैसे ही वो खिसके इसको लूज़ करके अपनी पोजीशन पर लाएं, लूज़ कीजिए अपनी पोजीशन पर लाएं, क्योंकि खिसकता है ये, आपको उसको अपनी पोजीशन पे लाना पड़ता है। So friends I hope so कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो ये प्रॉब्लम आपके साथ आ रही है और इस वजह से आपकी प्रॉपरली प्रैक्टिस नहीं हो पा रही है। So friends I hope so कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए और ज़्यादा अपडेटिंग वीडियोस के लिए आप मेरे channel beauty and hair style में सब्सक्राइब कर सकते हैं और threading से रिलेटेड ऑलमोस्ट टॉपिक्स जो है मेरे चैनल पे अवेलेबल हैं, आप वो देख सकते हैं। और जिसके मैं मैंने आपको उसमें कंप्लीट डिटेल्स दी है, स्टैंडिंग पोजिशन, जो लेफ्टी हैं, जो लेफ्ट हैंड से threading करते हैं वो कैसे threading करें, राइट हैंड से threading कैसे करें, उनकी स्टैंडिंग पोजिशन क्या रहेगी, पूरी स्टैंडिंग पोजीशन की वीडियोस मैंने आपको प्रोवाइड की हुई है। तो फ्रेंड्स I hope so कि वीडियो पसंद आया होगा। Thank you, good bye.